श्री सद्गुरु महाराज की जय। सुखमन के झीना नाल से अमृत की धारा बह रही। मीन सूरत धार धर भाठा से सीरा चढ़ी रही। सुखमन के झीना नाल से अमृत की धारा बही रही। गुरु मंत्र जप गुरु ध्यान कर, गुरु सेव कर अति प्रीति कर। गुरु के आज्ञा मान प्यारे, कर सदा गुरु के कही। उस नाल का झीना दुआरा गुरु तुझे देंगे बता। दो नैन नाशा मध्य सन्मुख सोए अग्रदर ले लही। तम फटे ज्योति भरे आकाश का तू सैर कर। शब्द अनहत सार में मिले लहल सतपद को सही। दुख दर्द भव के सब मिटे सतगुरु चरण नित से। गुरु भक्ति बिन कछु ना बने मेँहीँ सकल संतन कही। सुखमन के झीना नाल से अमृत की धारा बही रही। मीन सूरत धार धर भाठा से सीरा चढ़ी रही। भावार्थ, सुषुम्ना की सूक्ष्म नलिका दशम द्वार ब्रह्मरंध्र से ज्योति और नाद रूप अमृत की धारा बह रही है। सूरत रूप मछली उस धारा को पकड़कर उसके प्रवाह की उल्टी दिशा में अर्थात उसके उद्गम की ओर चढ़ती जाती है।
अत्यंत प्रेम पूर्वक गुरु की सेवा करो, गुरु प्रदत्त मंत्र का मानस जप करो और गुरु के स्थूल रूप का मानस ध्यान करो। हे प्यारे, गुरु की आज्ञा मानकर सदा उनकी कही बातों को करते रहो, आचरण में उतारते रहो। गुरु तुम्हें सुषुम्ना की नलिका का सूक्ष्म द्वार बतला देंगे। वह स्थान दोनों आंखों के बीच नाक के सामने सुई की नोक की तरह सूक्ष्म है, उसे ग्रहण करो। ऐसा करने से तुम्हारे नयनाकाश का अंधकार मिट जाएगा। तुम ज्योति से आपूरित आकाश में भ्रमण करोगे। अंततः तुम अनाहत सार शब्द में लीन होकर सतपद शब्दातीत परम पद को प्राप्त करोगे। इस तरह तुम्हारे सभी सांसारिक दुख दर्द समाप्त हो जाएंगे। पर इसके लिए नित्य प्रति सदगुरु के चरणों की सेवा करो। सभी संतों ने कहा है कि गुरु भक्ति के बिना कुछ भी परमात्मा भक्ति नहीं बनेगी। श्री सदगुरु महाराज की जय।